स्वागरे दोस्तों आप सबका ठाना इंडिया लगे नहीं एपिसोड दे तो मैं पहुंच गई हूँ बडोद्रा और बडोद्रा आकर धुली राम जी के पैंडे नहीं ट्राई किये तो क्या खाया तो चलिए यहां के पैंडे लेती हूँ और ट्राई करती हूँ और आपको बडोडा में शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिनोंने दुली राम जी के पैंडे ट्राई नहीं किये ओगे 1862 में मथूरा से आये थे दो शर्मा बंदू और मथूरा का वही पैंडा यहां पे बेशने के लिए खोली उन्होंने दुकान और उसका नाम रखा गया था पैंडा वाला दुली राम रतनलाज शर्मा और पिछली 160 सालों में उनके पैंडो के टेस्ट का ऐसा जादू चला कि आज सिर्फ बरोड़ा नहीं बलकि पूरा गुजरात और पूरा इंडिया इनके टेस्ट का दिवाना है जो भी आप भीड देख रहे हो यह सुबस साड़े 9 बजे की यहां पे भीड है तो यहां पे पैंडे बनाने की बहुत ही सिंपल प्रोसेस है मावे को तीन से चार गंडे तक सेका जाता है और आप देख सकते हूं ऐसा ब्राउन कलर ना आ जाए तब तक उसे सेका जाता है और बस उसके ऊपर छिड़का जाता है यह शूगर का पाउडर हर रोज के यहां पे 500 किलो कि यह उसका पैंडा मेरा हाथ में आ गया आप देख तो यह पैंडा तो आप इस आपको ट्राइब करके बदा तुम के तेस्ट में सिक्किया यह कैसा है बहुत लजीर अपनी यह नहीं खाया वरोज आपको क्या किया आप अगे से ट्राइब जरूर जरूर कीज़ेगा और ऐसे ही खाने का अलग-अलग और यूनीक वीडियो को देखने के लिए खाना इंडिया का पेज को फेस्बुक पर लाइक कर लिजे यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लिजे और अभी तक आपने इंस्ट्राग्राम पर फॉलो नहीं क्या है तो फटावट से फॉलो कर लिजे तो चले मिलतों नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए बाबाई